तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो आज आपके लिए हम लेके आए हैं PHYSICS की क्विज। 50 क्वेश्चंस के साथ लाइव क्लास आपके लिए आ गई है, जिसका टाइम निर्धारित है 9:30 पीएम पे। डेली आपको एक टेस्ट मिलेगा, ठीक है, क्विज मिलेगा 50 क्वेश्चंस का। इसके पहले मैंने 30 क्वेश्चंस किया था, पर बहुत सारे कमेंट्स में आए कि आप 50 क्वेश्चंस की करिए, तो मैं 50 क्वेश्चंस के लिए आज से लेके आ गया हूँ, ठीक है। कुछ इजी क्वेश्चंस रहेंगे, कुछ टफ क्वेश्चंस रहेंगे, तो आप ये मत बोलिए कि इजी क्वेश्चंस है, धीरे धीरे आपके लिए टफ क्वेश्चंस आएँगे, ठीक है। तो आप लास्ट तक क्विज को अटेम्प्ट करें, ठीक है, और लास्ट में आप टोटल मार्क्स ज़रूर बताएँ। तो चलिए अब हम स्टार्ट ही करने वाले हैं। सबसे पहले आप शेयर कर दीजिए अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप, सभी दोस्तों को जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो सबको शेयर कर दीजिए जल्दी से। थोड़ा सा हम वेट करेंगे। उसके साथ ही एक, एक आपके लिए और खुशखबरी है कि unacademy लर्निंग ऐप, उसमें भी आप अब हमें follow कर सकते हैं। तो उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी जाएगी, जिसमें आपके लिए MPPSC के लिए MPG के साथ में स्टैटिक जीके के कोर्सेज स्टार्ट हैं, तो आप उसे भी follow करें और देखें अगर आप एमपी से रिलेटेड व्यापम MPPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, ठीक है। तो आपको लिंक दे दी जाएगी डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं टेस्ट को। तो आ गया आपके सामने पहला क्वेश्चन आज का। वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है, तो किसमें बनता है? ऑप्शन आप देख रहे हैं, आप कमेंट में लाइव चैट में आंसर करिए, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, उसके बाद हम आपको आंसर बताएँगे, ठीक है। तो वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है, किसमें बनता है बताइए आप। लाइव चैट में आंसर करिए, टोटल मार्क्स कमेंट में आंसर करिए, ठीक है। तो देखिए अब आपको आंसर बताया जा रहा है। वास्तविक वस्तु का जो आभासी प्रतिबिंब है वो बनता है आपके समतल दर्पण में, ठीक है, समतल दर्पण में बनता है। तो option B, option B answer हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन है कि वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला दर्पण होता है, तो कौन सा दर्पण है वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, आप लाइव चैट में कमेंट करें, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। तो देखिए सेकंड का जो आंसर हो जाएगा, वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाने वाला जो दर्पण होता है वह होता है आपके समतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण, जो होते हैं आपके वास्तविक वस्तु का हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनाते हैं, ठीक है। तो option D, option D answer हो जाएगा सेकंड नंबर क्वेश्चन का।
फिर देखते हैं नेक्स्ट थर्ड नंबर क्वेश्चन है कि वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है। वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन आप देख रहे हैं, फर्स्ट ऑप्शन है उल्टी, सेकंड ऑप्शन है सीधी, और थर्ड ऑप्शन है सी, सीधा और उल्टा, एंड फोर्थ ऑप्शन है डी, इनमें से कोई नहीं। तो आप कमेंट में आंसर करिए, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छा टेस्ट होने वाला है आपके लिए, आप लास्ट तक देखिए और प्लीज़ शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, आप शेयर करिए जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो आंसर करेंगे तो बहुत अच्छा इंटरेस्ट बनेगा आपका टेस्ट देने से। जब आपके आंसर जब सही होंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि मेरे आंसर सही हो रहे हैं, ठीक है। तो आप शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों को। तो देखिए थर्ड का जो आंसर हो जाएगा, आपके वास्तविक प्रतिबिंब की जो प्रकृति होती है वो कैसी होती है, वो होती है उल्टी, ठीक है, उल्टा होता है वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति। तो ऑप्शन ए, थर्ड का ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट फोर्थ नंबर क्वेश्चन है कि वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है, तो कौन सा दर्पण वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप आंसर करें लाइव चैट में, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, फिर आपको आंसर बताया जाएगा, ठीक है। तो देखिए वस्तु से जो छोटा प्रतिबिंब बनाता है वो कौन सा दर्पण बनाता है, आपको ये बताना है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब जो बनाता है उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, ठीक है। तो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण बनाते हैं, ठीक है। तो फोर का डी। फिर देखें नेक्स्ट है फाइव नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार, बताइए, ऑप्शन है आपके पास आपतन कोण परावर्तन कोण से बड़ा होता है, सेकंड ऑप्शन है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर है, थर्ड ऑप्शन है आपतन कोण परावर्तन कोण से छोटा है, फोर्थ ऑप्शन है सभी कथन सत्य हैं। तो क्या होता है प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार? आंसर करिए, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, ठीक है। फाइव नंबर क्वेश्चन पे चल रहे हैं, आप लास्ट तक देखें और आंसर करें हर क्वेश्चन के। तो देखिए फाइव का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रकाश के परावर्तन के नियम के अनुसार आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, ठीक है। तो option B, option B answer हो जाएगा फाइव नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव होता है, तो क्या होता है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब? बताइए, आप आंसर करिए लाइव चैट में, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, सबके आंसर देखे जा रहे हैं, आपको उसमें बताया भी जाएगा किसका आंसर सही है किसका गलत है, ठीक है। तो आप लाइव चैट में आंसर करें और टोटल मार्क्स लाइव एंड होने पे कमेंट में करें, ठीक है।
तो देखिए, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो सदैव होता है वो होता है आपका सीधा और आभासी, ठीक है, सीधा और आभासी होता है समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब। तो ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा आपके सिक्स नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है सेवन नंबर क्वेश्चन है कि आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो क्या नियंत्रित करता है? आपके ऑप्शन में से आपको ये बताना है कि आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके सेवन नंबर क्वेश्चन का, परितारिका। परितारिका जो होता है आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है, ठीक है। तो option A, option A answer हो जाएगा सेवन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है एट नंबर क्वेश्चन है कि सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का गोल दिखता है। सूर्य का गोल दिखता है क्या, कैसा दिखता है सूर्य जो होता है सूर्योदय और सूर्यास्त के समय? ऑप्शन है आपके पास गोलाकार, सेकंड ऑप्शन है घनाकार, थर्ड ऑप्शन है अंडाकार एंड फोर्थ ऑप्शन है चपटा। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा एट नंबर क्वेश्चन का, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जो सूर्य का गोल दिखता है क्या, चपटा, चपटा दिखता है सूर्य का गोल भाग, ठीक है। तो option D, option D answer हो जाएगा एट नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन है, यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो वह दर्पण होगा। कौन सा दर्पण होगा? ऑप्शन आपको मैं थोड़ा सा शो करा दे रहा हूँ, इसमें एडजस्ट नहीं हो पा रहा है। फर्स्ट ऑप्शन है अवतल, सेकंड ऑप्शन है उत्तल, थर्ड ऑप्शन है समतल एंड फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आप एक बार क्वेश्चन और पढ़ लें और आंसर करें, ठीक है, फिर आपको आंसर बताया जाएगा। तो देखिए यदि दर्पण में बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा आकार में वस्तु के बराबर है तो दर्पण वह जो होता है तो वह दर्पण हो जाएगा आपके समतल दर्पण, ठीक है, ऑप्शन सी समतल दर्पण हो जाएगा, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है टेन नंबर क्वेश्चन है कि समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो कैसा होता है समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब? ऑप्शन है आपके पास वास्तविक, काल्पनिक, उल्टा, इनमें से कोई नहीं। आंसर करें आप लाइव चैट में, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए जो समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब होता है वो होता है आपके काल्पनिक, काल्पनिक होता है समतल दर्पण के द्वारा बना प्रतिबिंब, तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा टेन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट है इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है जल, दूसरा ऑप्शन है मिट्टी, तीसरा ऑप्शन है प्लास्टिक, चौथा ऑप्शन है कांच, ठीक है। तो बताइए, तो देखिए, लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है कौन सा पदार्थ? इस क्वेश्चन का बहुत जल्दी आंसर करेंगे अगर आप क्वेश्चंस की लैंग्वेज को समझते हैं तो। ठीक है, देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन बी, मिट्टी। मिट्टी का प्रयोग लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा इलेवन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है ट्वेल्व, उत्तल लेंस की क्षमता होती है। थोड़ा सा ऑप्शन आपको मैं शो करा रहा हूँ, आप क्वेश्चन एक बार रीड कर लें। उत्तल लेंस की क्षमता जो होती है उत्तल लेंस की, ऑप्शन पहला है ऋणात्मक, दूसरा ऑप्शन है धनात्मक, तीसरा ऑप्शन है शून्य एंड चौथा ऑप्शन है अन्य। ठीक है, तो क्या होती है उत्तल लेंस की क्षमता, आपको ये बताना है। ठीक है, आंसर करिए आप, फिर आपका आपको आंसर बताया जाएगा। सॉरी, तो देखिए, और शेयर करिए प्लीज़, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आपका भी इंटरेस्ट बनेगा। अगर बहुत लोग आपके आंसर करेंगे, आपके सामने होंगे तो कंपटीशन पता चलता किसका आंसर मैं कितने मैं कितने आंसर कर पा रहा हूँ, दूसरा कितना कर पा रहा है। ठीक है, तो इसलिए आप शेयर कर दीजिए अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप, सभी दोस्तों को जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। ठीक है, शेयर जरूर करें। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, क्योंकि उत्तल लेंस की क्षमता होती है, तो क्या होती है उत्तल लेंस की क्षमता? वो होती है आपके धनात्मक, धनात्मक होती है उत्तल लेंस की क्षमता। ठीक है, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा आपके ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट है थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है। क्या होता है लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक? लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या होता है, आंसर करिए, फिर आपको आंसर बताया जाएगा। तो देखिए लेंस की क्षमता का जो एसआई मात्रक होता है आपके डायप्टर होता है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक। तो option C, option C answer हो जाएगा थर्टीन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण क्या है? पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, इसका कारण क्या है, आपको ये बताना है। ठीक है, ऑप्शन है, आप देख रहे हैं पूर्णांतरिक परावर्तन, अपवर्तन, परावर्तन, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आप आंसर करिए लाइव चैट में, आपके आंसर देखे जा रहे हैं। तो देखिए 14 का जो आंसर हो जाएगा आपके 14 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अपवर्तन। अपवर्तन के कारण ऐसा होता है कि पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम दिखती है, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा 14 नंबर क्वेश्चन का। 15 नंबर क्वेश्चन है कि पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखती है, इसका कारण क्या है? ऑप्शन है आपके पास परावर्तन, सेकेंड ऑप्शन है अपवर्तन, थर्ड ऑप्शन है परावर्तन और अपवर्तन दोनों, एंड फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं।
तो पानी में डाली हुई छड़ी टेढ़ी दिखती है, इसका कारण क्या है? तो ये भी आपके अपवर्तन के कारण ही होता है, ठीक है, कि पानी में डाली गई छड़ी टेढ़ी दिख, टेढ़ी दिखती है। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है कि दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का कहा जाता है, क्या कहा जाता है दर्पण की चौड़ाई को? ब्रेड्थ को, दर्पण की ब्रेड्थ को क्या कहा जाता है दर्पण का? फर्स्ट ऑप्शन है फोकस, सेकंड ऑप्शन है ध्रुव, थर्ड ऑप्शन है द्वारक एंड फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का कहा जाता है द्वारक, द्वारक कहा जाता है, ठीक है। तो option C, option C answer हो जाएगा सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है सेवनटीन, सोलर कुकर में प्रयोग किए जाते हैं, तो क्या प्रयोग किए जाते हैं, कौन से दर्पण प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। सोलर कुकर में कौन से दर्पण प्रयोग किए जाते हैं? पहला ऑप्शन है आपके पास अवतल दर्पण, सेकेंड ऑप्शन है उत्तल दर्पण, थर्ड ऑप्शन है समतल दर्पण एंड फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आंसर करिए आप लाइव चैट में, फिर आपके, आपको आंसर बताया जाएगा। तो देखिए सोलर कुकर में प्रयोग किए जाते हैं कौन से दर्पण प्रयोग किए जाते हैं? उत्तल सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, सॉरी अवतल दर्पण, अवतल दर्पण प्रयोग किए जाते हैं सोलर कुकर में। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा सेवनटीन नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टीन नंबर क्वेश्चन है कि रोगियों के नाक, कान, गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर प्रयोग करते हैं, तो कौन से दर्पण का प्रयोग करते हैं रोगियों के नाक, कान, गले आदि की जांच के लिए डॉक्टर? बताइए कौन से दर्पण का प्रयोग करते हैं। अगर आपने दर्पण से रिलेटेड चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो बहुत जल्दी जल्दी आप आंसर करेंगे इनके। तो देखिए 18 नंबर का जो आपका आंसर हो जाएगा रोगियों के नाक, कान, गले आदि की जांच के लिए जो डॉक्टर प्रयोग करते हैं अवतल दर्पण, अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा 18 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट है 19 नंबर क्वेश्चन है कि हीरा का अपवर्तनांक है, हीरा का अपवर्तनांक क्या होता है? First option 1.77, second option 1.47, third option 1.44 and fourth option 2.42। तो हीरा का अपवर्तनांक क्या होता है? आंसर करिए आप, फिर आपको आंसर बताया जाएगा। तो देखिए हीरा का जो अपवर्तनांक होता है वो होता है आपके 2.42, 2.42 होता है हीरा का अपवर्तनांक, ठीक है। तो option D, option D answer हो जाएगा 19 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट है 20 नंबर क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, कौन सा दर्पण लगा रहता है मोटर गाड़ी के चालक के सामने? अवतल दर्पण, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण या अन्य? तो कौन सा दर्पण लगा रहता है बताइए।
आंसर करिए आप लाइव चैट में और प्लीज़ शेयर करें, शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए प्लीज़। जितने लोग देख रहे हैं सब लोग शेयर करिए, उनके आपके पास जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हर जगह आप शेयर करिए, जिससे आपको ही पता चलेगा कि कितना कंपटीशन है, आप, आप कितना पढ़ रहे हैं, ठीक है, आपको तैयारी कितनी हुई आपको इस बारे में पता चलेगा। अगर आप सबके सामने आंसर करेंगे तो किसके आंसर सही हो रहे हैं ये आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो देखिए, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है कौन सा दर्पण लगा रहता है? तो उत्तल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण लगा रहता है मोटर गाड़ी के चालक के सामने। ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि टार्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है? अच्छा क्वेश्चन है, किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है टार्च से? पहला ऑप्शन है समांतर प्रकाश पुंज, दूसरा ऑप्शन है संश्रित प्रकाश पुंज, तीसरा ऑप्शन है अप्रशंसित प्रकाश पुंज, ठीक है। चौथा ऑप्शन है सभी कथन सत्य है। तो टॉर्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है? तो देखिए इसका जो आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का, आप आंसर करिए कमेंट में, फिर मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा आपके ऑप्शन बी संतृप्त प्रकाश पुंज, ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का। फिर देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है कि सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब? ऑप्शन है आपके पास आभासी और सीधा, सेकंड ऑप्शन है वास्तविक और सीधा, थर्ड ऑप्शन है वास्तविक और उल्टा, फोर्थ ऑप्शन है आभासी और उल्टा, ठीक है, ऑप्शन डी। तो सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है आपके कौन सा होता है? वास्तविक और उल्टा, ऑप्शन सी वास्तविक और उल्टा हो बनता है सामान्य नेत्र की रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब। फिर देखें नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया होती है, किसके द्वारा होती है नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया? बताइए आप आंसर करिए। फिफ्टी क्वेश्चंस का क्विज है इसलिए थोड़ा सा टाइम तो टाइम टेकिंग तो रहेगा, पर आपके क्वेश्चंस तो तैयार हो रहे हैं, आपकी तैयारी पता जानकारी मिल रही है कि आप कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हैं सही, ठीक है। टोटल मार्क्स सब लोग जरूर कमेंट में बताएँ। देखिए नेत्र लेंस में समायोजन की जो क्रिया होती है वो होती है आपके 23 नंबर क्वेश्चन है, तो सिलियरी पेशियों द्वारा, सिलियरी पेशियों द्वारा होती है नेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया। तो option C, option C twenty, twenty three का आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि किसी नेत्र का निकट बिंदु होता है, कितना होता है किसी नेत्र का निकट बिंदु? अच्छा क्वेश्चन है, इसके लिए टाइम आपको देने की जरूरत नहीं है, आप बहुत जल्दी आंसर करेंगे। देखिए किसी नेत्र का जो निकट बिंदु होता है आपके कितना होता है? Twenty five centimetre, twenty five centimetre होता है किसी नेत्र का निकट बिंदु। तो ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव कि आंख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है?
आँख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है? परिवर्ती द्वारक की भांति। दूसरा है दृढ़ तंत्रिका की भांति, तीसरा है पुतली की भांति एंड फोर्थ है डी ऑप्शन है अन्य। तो आँख की पुतली किस प्रकार कार्य करती है? देखिए, इसका जो आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन ए, परिवर्ती द्वारक की भांति कार्य करती है। 25 का ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट है 26 नंबर क्वेश्चन है कि सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु होता है। कितना होता है सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु? पहले हमने निकट की बात की थी, अब दूर की बात कर रहे हैं। तो देखिए, आप आंसर करिए पहले लाइव चैट में, देखते हैं किसका किसका आंसर सही है। जिसका सही होगा सबको वहीं बताया जाएगा किसका आंसर सही है। और प्लीज़ आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें जिससे इस टेस्ट से, ठीक है। डेली आपके लिए टेस्ट अवेलेबल है, आप अपने दोस्तों को भी बताइए कि डेली यहाँ PHYSICS का टेस्ट चल रहा है, ठीक है। जिन जो भी जिनकी भी PHYSICS सब्जेक्ट है, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये टेस्ट, ठीक है, जिसमें भी PHYSICS सब्जेक्ट आता है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके 26 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन बी, सामान्य मानव नेत्र का दूर बिंदु जो होता है अनंत पर होता है, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा 26 नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है 27 कि सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो ऑप्शन थोड़ा सा मैं आपको देखिए, तो सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, ऑप्शन है आपके पास आभासी प्रतिबिंब, दूसरा ऑप्शन है वास्तविक प्रतिबिंब, तीसरा ऑप्शन है दोनों एंड फोर्थ ऑप्शन है सभी कथन सत्य हैं, डी, ठीक है। तो सिनेमा के पर्दे पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है, आंसर करिए आप। 27 नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। तो वास्तविक प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब बनता है सिनेमा के पर्दे पर, ठीक है, वास्तविक प्रतिबिंब, तो 27 का option B, option B answer हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट है 28 नंबर क्वेश्चन है कि कौन रंग है जिसका खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है, कौन सा रंग है जिसका खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है। पहला ऑप्शन है पीला रंग, दूसरा ऑप्शन है बैंगनी रंग, तीसरा ऑप्शन है नीला रंग, चौथा ऑप्शन है लाल रंग, ठीक है। तो किसका प्रयोग होता है, इसके लिए टाइम देने की एक भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, डायरेक्ट मैं आपके लिए आंसर बता रहा हूँ क्योंकि सब लोगों ने कर दिया होगा इसका कमेंट में आंसर। खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है आपके लाल रंग, तो ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा 28 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखते हैं नेक्स्ट 29 नंबर क्वेश्चन है, किलोवाट घंटा मात्रक है, किसका मात्रक है किलोवाट घंटा। 29 नंबर क्वेश्चन है। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपकी option B, option B answer हो जाएगा 29 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है 30 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का फिलामेंट होता है। ऑप्शन है आपके पास तांबा का, सेकंड ऑप्शन है प्लेटिनम का, थर्ड ऑप्शन है टंगस्टन का, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो विद्युत बल्ब का फिलामेंट जो होता है आपके 30 नंबर क्वेश्चन है, किसका होता है, टंगस्टन का होता है। तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
फिर देखें नेक्स्ट है थर्टी वन, प्रतिरोधकता का मात्रक है। क्या है प्रतिरोधकता का मात्रक? ओम मीटर, ओम प्रति मीटर, मीटर, इनमें से कोई नहीं। तो प्रतिरोधकता का जो मात्रक होता है कौन सा? ऑप्शन आंसर करिए कमेंट में, लाइव चैट में आंसर करिए आप लोग सब, और शेयर करिए प्लीज़। शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, शेयर करिए जितने भी आपके पास ग्रुप हों तो शेयर करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो आपको आंसर करने में बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर आपके सही आंसर होंगे तो आप जल्दी जल्दी आंसर करेंगे, ठीक है। तो देखिए प्रतिरोधकता का जो मात्रक होता है थर्टी फर्स्ट का ऑप्शन ए ओम मीटर होता है, तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा प्रतिरोधकता का मात्रक। नेक्स्ट है थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को हम क्या कहते हैं? आंसर करिए लाइव चैट में, लाइव चैट में आंसर करें आप लोग। जब लाइव क्लास चले तो लाइव चैट में आंसर करें, क्योंकि हम लाइव चैट में आंसर देखते हैं, ठीक है। जब वीडियो लाइव ना रहे, ऑफलाइन हो जाए, तब आप कमेंट में आंसर करिए। कोई भी आपका डाउट हो किसी भी प्रश्न के प्रति तो आप ज़रूर जब लाइव एंड हो जाए तब आप आंसर बताइए, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए थर्टी टू का जो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? ऑप्शन सी जनित्र कहते हैं। तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा थर्टी टू नंबर क्वेश्चन का। फिर देखिए नेक्स्ट है थर्टी थ्री, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति के चश्मे में लगा होता है। तो कौन सा लेंस लगा होता है निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में? थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अवतल लेंस, अवतल लेंस लगा होता है निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में, ठीक है। तो option B, option B answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है, थर्टी थ्री का, हाँ ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, दीर्घ दृष्टि दोष वाला व्यक्ति के चश्मे में लगा होता है। तो कौन सा लगा होता है दीर्घ दृष्टि वाले दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में? तो देखिए निकट में कौन सा लगा था? अवतल लगा था। तो दीर्घ में आप डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं कि कौन सा लगा होगा, उत्तल लगा होगा। तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का, ऑप्शन सी। फिर देखें नेक्स्ट है थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, तेज प्रकाश में पुतली, आंख की जो पुतली होती है, तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसे हो जाता है? बड़ा हो जाता है कि छोटा हो जाता है कि कोई परिवर्तन ही नहीं होता है, या इनमें से कोई नहीं? थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है। तो देखिए तेज प्रकाश में जो पुतली का आकार होता है ना, वो आपके छोटा हो जाता है। आप कभी भी देखिए, अगर आपके सामने से अगर आपको प्रकाश आएगा आंख में, तो आपकी जो आंख की पुतली होती है वो थोड़ा छोटी हो जाती है, ठीक है। तो इसका आकार जो होता है छोटा हो जाता है। तो option B, option B answer हो जाएगा थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का।
फिर देखें नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि दूरदृष्टि दोष वाली आँखें साफ साफ देख सकती हैं। तो जो दूरदृष्टि दोष वाली आँखें होती है साफ साफ देख सकती हैं। ऑप्शन है आपके पास निकट की वस्तुओं को, बड़ी वस्तुओं को या दूर की वस्तुओं को, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है। तो देखिए जो दूरदृष्टि दोष वाली आँखें साफ साफ देख सकती हैं दूर की वस्तुओं को, तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपके आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी थर्टी सिक्स का। फिर देखें नेक्स्ट है थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता उसे हम क्या कहते हैं? अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए पीत बिंदु पहला ऑप्शन, अंध बिंदु सेकंड है, थर्ड ऑप्शन निकट बिंदु, फोर्थ ऑप्शन है, डी ऑप्शन है दूर बिंदु, ठीक है। तो जो मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता उसे हम क्या कहते हैं? आंसर करिए, आप लाइव चैट में आंसर करिए और प्लीज़ शेयर करिए। शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। बहुत ही अच्छी क्लास आज टेस्ट की होने वाली है। कुछ लोगों ने ये बोला था कि क्वेश्चन ईजी हैं, ठीक है, तो आज के क्वेश्चंस देखें, अगर ये भी ईजी लगते हैं तो भी आप बताइए, ठीक है। फिर हम और भी अच्छे क्वेश्चंस के साथ आपके लिए टेस्ट लेके आएँगे, तो आप शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। देखिए थर्टी सेवन का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अंध बिंदु होता है, जो कि मानव नेत्र में जो बिंदु प्रकाश के लिए बिल्कुल सुग्राही नहीं रहता है तो उसे अंध बिंदु कहते हैं। तो option B, option B answer हो जाएगा थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन का। बस लास्ट ही चल रहे हैं, आप लास्ट तक देखिए और टोटल मार्क्स जरूर बताइए। देखिए मानव नेत्र में होता है तो क्या होता है? ऑप्शन फर्स्ट है अवतल लेंस, उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल दर्पण। तो मानव नेत्र में क्या होता है आपको बताना है। तो देखिए मानव नेत्र में जो होता है आपके उत्तल लेंस होता है, तो option C, option C answer हो जाएगा मानव नेत्र में जो उत्तल लेंस होता है। थर्टी एट क्वेश्चन कर चुके हैं हम। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, उदय और अस्त होते समय सूर्य दिखाई देता है, किस कलर का दिखाई देता है उदय और अस्त होते समय सूर्य? तो बताइए, टाइम देने की एक भी जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन के लिए, बहुत जल्दी आप कमेंट में आंसर, लाइव चैट में आंसर करें, फिर हम आपको आंसर बताते हैं। देखिए उदय और अस्त होते समय जो सूर्य दिखाई देता है वो आपके दिखाता है, दिखाई देता है लाल, लाल रंग का दिखाई देता है, ठीक है। तो option A, option A answer हो जाएगा थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर क्वेश्चन है कि वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच लगभग कितने समय का अंतर होता है? फोर्टी नंबर क्वेश्चन पे चल रहे हैं, बस टेन क्वेश्चन समथिंग और हैं, क्योंकि फिफ्टी क्वेश्चन कल के चल रहे हैं तो टेन क्वेश्चन और आपके पास हैं, ठीक है। तो आप लास्ट तक देखिए और शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने सभी दोस्तों को ज़रूर बताएं आप।
कि यहाँ लाइव टेस्ट डेली 9:30 पीएम पे चल रहा है PHYSICS का। अन्य सब्जेक्ट के भी आपके लिए जल्द से स्टार्ट किए जाएँगे, ठीक है। तो देखिए 40 नंबर का जो आपके आंसर हो जाएगा option A, two minute, two minute का अंतर होता है वास्तविक सूर्यास्त और आभासी सूर्यास्त के बीच। तो ऑप्शन फर्स्ट 40 का ऑप्शन फर्स्ट आंसर हो जाएगा। फिर अगला है 41 नंबर क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष किस प्रकार का स्पेक्ट्रम है। पहला ऑप्शन है प्राकृतिक स्पेक्ट्रम, सेकंड है कृत्रिम स्पेक्ट्रम, थर्ड है कृत्रिम और प्राकृतिक दोनों, एंड फोर्थ ऑप्शन है डी ऑप्शन है सभी कथन सत्य हैं। तो इंद्रधनुष किस प्रकार का स्पेक्ट्रम है? तो ये है आपके प्राकृतिक स्पेक्ट्रम, ठीक है। तो ऑप्शन ए प्राकृतिक स्पेक्ट्रम है, तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा 41 का। 42 नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर करिए जल्दी से, लाइव चैट लाइव चैट में आंसर करें, आपके आंसर देखे जा रहे हैं, फिर आपको आंसर बताया जाएगा। तब तक मैं क्वेश्चंस को रीड कर देता हूँ। अत्यधिक ऊंचाई पर आकाश में वायुयान से सफर करने पर आकाश का रंग कैसा दिखता है? कैसा दिखता है आकाश का रंग? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके 42 नंबर क्वेश्चन का, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा ब्लैक, काला दिखता है अत्यधिक ऊंचाई पर आकाश में वायुयान से सफर करने पर आकाश का रंग। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा 42 नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है 43, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर पड़ता है वह है। तो कौन सा भाग है किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर पड़ता है? अच्छा क्वेश्चन है, आंसर करिए live chat, answer share, share भी करें ज़्यादा से ज़्यादा, जितने भी ग्रुप हों आपके पास, दोस्त जितने भी फ्रेंड हों सबको शेयर कर दीजिए, जिससे कि सब लोग जुड़ सकें। फिर आप देखिए आप आपके कितने आंसर सही हो रहे हैं, उनके कितने आंसर सही हो रहे हैं। इससे आप अगर आपके आंसर कुछ गलत भी होंगे ना तो आप और ज़्यादा पढ़ाई करेंगे कि जिससे कल की क्लास में मेरे आंसर गलत ना हो, ठीक है। तो आप शेयर ज़रूर करें। देखिए 43 का, 43 का जो आंसर हो जाएगा ना ऑप्शन बी रेटिना, रेटिना हो जाएगा किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर पड़ता है, तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा 43 का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है 44, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, क्या होता है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक? ऑप्शन है आपके पास न्यूटन, सेकंड ऑप्शन है टेस्ला, थर्ड ऑप्शन है एम्पियर, फोर्थ ऑप्शन है मीटर। तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन बी टेस्ला होता है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक। ऑप्शन बी 44 का हो जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आंसर करिए लाइव चैट में और शेयर करिए अपने सभी दोस्तों को। 45 नंबर क्वेश्चन है कि डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? आंसर करिए आप, तब तक मैं ऑप्शंस आपके लिए रीड कर देता हूं। दिष्ट धारा, प्रत्यावर्ती धारा, दोनों धारा या इनमें से कोई नहीं। तो डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है?
तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा आपका डिष्ट धारा, डिष्ट धारा प्राप्त होती है डायनेमो से, ठीक है। तो option A, option A answer हो जाएगा आपके 45 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है 46 नंबर क्वेश्चन पे आ चुके हैं, बस लास्ट ही चल रहे हैं। 46 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने कि व्यावसायिक मोटरों में किस प्रकार के चुंबक का उपयोग होता है। पहला ऑप्शन है स्थायी चुंबक, दूसरा ऑप्शन है नाल चुंबक, तीसरा ऑप्शन है विद्युत चुंबक एंड चौथा ऑप्शन है डी ऑप्शन है सामान्य छड़ चुंबक। तो 46 का जो आंसर हो जाएगा आपके व्यावसायिक मोटरों में किस प्रकार के चुंबक का उपयोग होता है, विद्युत चुंबक का, विद्युत चुंबक का उपयोग होता है। तो ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा 46 नंबर क्वेश्चन का। फिर देखें नेक्स्ट है 47 नंबर क्वेश्चन है आपके सामने कि मानव के वे दो महत्वपूर्ण भाग कौन हैं जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना अनिवार्य है। पहला ऑप्शन है आपके पास, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है, इसलिए ऐसे क्वेश्चंस लाए जा रहे हैं। तो अभी भी अगर आपको इजी लग रहे हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं, ठीक है। जब लाइव एंड हो जाए लाइव क्लास तब आप कमेंट में बताएं, ठीक है, क्योंकि लाइव चैट वाला शो नहीं होता है बाद में, ठीक है, ये जब तक लाइव होगी तब तक होगा। तो आप लास्ट में आप बताएं जब लाइव एंड हो जाए, ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन अभी भी इजी लग रहे हैं तो। तो मानव के वे दो महत्वपूर्ण भाग कौन से जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का उत्पन्न होना अनिवार्य है? ऑप्शन देख लीजिए आप, 47 नंबर क्वेश्चन पे चल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए चुंबकीय क्षेत्र का जो होना अनिवार्य होता है आपके 47 नंबर क्वेश्चन है, इसका जो आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन सी, हृदय तथा मस्तिष्क। हृदय तथा मस्तिष्क वे महत्वपूर्ण भाग है जिनमें चुंबकीय क्षेत्र का होना अनिवार्य है। तो ऑप्शन सी 47 का ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा। फिर देखें नेक्स्ट है 48 नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्रायः किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है? तो किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है, 48 नंबर क्वेश्चन है। तो देखिए आंसर करिए लाइव चैट में। देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा ना, मैं आपको बता देता हूँ अब, क्योंकि लास्ट ही चल रहे हैं। तो देखिए विद्युत चुंबक बनाने के लिए प्राय किस पदार्थ के छड़ का उपयोग होता है, वो होता है आपके नरम लोहे, नरम लोहे का उपयोग होता है। तो ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा 48 नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखें 49 नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? 49 नंबर क्वेश्चन है विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की थी? इसका आंसर तो आप जल्दी ही दे देंगे, तो क्यों ना हम ही दे दें पहले। 49 का जो आपके आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फैराडे ने की थी विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज, ठीक है, फैराडे ने की थी, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा 49 नंबर क्वेश्चन का। तो ये थे आज के हमारे 49 क्वेश्चन। 50 बोला था पर 49 कराया, कोई बात नहीं, सॉरी इसके लिए, कल हम 51 करा देंगे, ठीक है। 49 क्वेश्चन थे आपके, टोटल आप मार्क्स जरूर बताएं कितने आपके सही हुए कितने गलत हुए, ठीक है। और डेली आपका टेस्ट होगा 9:30 पे PHYSICS का 50 क्वेश्चंस का। अगर आपको क्वेश्चंस अभी भी कम लग रहे हैं तो आप और बताएं, मैं आपके लिए क्वेश्चंस और लाऊंगा, ठीक है।
तो आप शेयर ज़रूर करिए अपने सभी दोस्तों को, सभी ग्रुप में, जितने भी आपके व्हाट्सएप में ग्रुप हों, जितने भी प्रिपरेशन से संबंधित ग्रुप हों, ठीक है। तो हर जगह आप शेयर कर दिया करिए और डेली आप टाइम पे आ जाया करिए अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुंचता है तो, ठीक है। मिलते हैं कल, करेंगे नेक्स्ट क्लास में और अच्छे क्वेश्चंस के साथ आपका वेलकम करेंगे हमारे YouTube channel Gautam online study में। तो आप अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे जब लाइव क्लास स्टार्ट हो, वीडियो अपलोड हो। और साथ में आप कम्युनिटी, कम्युनिटी जरूर चेक करते रहिए, क्योंकि इसमें भी आपके लिए अपडेट मिलता, अपडेट दिया जाता है कम्युनिटी में। तो चैनल में जाके आप कम्युनिटी भी ज़रूर चेक करें, उसमें भी आपके लिए पोस्ट की जाती हैं, ठीक है। क्वेश्चंस भी उसमें पूछे जाते हैं, तो आप डेली क्वेश्चंस के आंसर करें, वोट करें, ठीक है। तो देखिए मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में, लाइव क्लास में। Thank you.